नमस्कार। Bachchon ke Liye Electronics सीरीज के पहले वीडियो में हमने सीखा कि इलेक्ट्रॉन्स के फ्लो को इलेक्ट्रिसिटी कहते हैं और इलेक्ट्रॉनिक्स की सरल परिभाषा है इलेक्ट्रॉन्स के फ्लो का कंट्रोल। हम मैकेनिकल उपकरण जैसे स्विच या इलेक्ट्रॉनिक उपकरण जैसे सेंसर के साथ इलेक्ट्रॉन्स के प्रवाह को नियंत्रित कर सकते हैं। दूसरे वीडियो में हमने मुफ्त ऑनलाइन सॉफ्टवेयर Tinkercad का उपयोग करके एक सिंपल सर्किट बनाया। हमने अपने सर्किट में ऊर्जा के स्रोत के रूप में तीन वोल्ट बैटरी पैक का इस्तेमाल किया और इस बैटरी पैक से हमने एक बल्ब जलाया। उसके बाद हमने इलेक्ट्रॉन्स के प्रवाह को नियंत्रित करने के लिए अपने सर्किट में एक स्विच जोड़ा और हम बल्ब को जलाने और बुझाने में सक्षम हुए। हमने एक छोटा सा प्रयोग भी किया जब हमने अपने सर्किट में बैटरी के पॉजिटिव और नेगेटिव टर्मिनल्स की अदला बदली की और पाया कि इसका बल्ब पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। इस वीडियो में हम DC मोटर्स के बारे में जानेंगे। Tinkercad में एक नया सर्किट प्रोजेक्ट शुरू करें। डबल ए 1.5 वोल्ट की बैटरी ड्रैग करें। बैटरी को घुमाने के लिए अपने कीबोर्ड पर आर की दबाएँ। बैटरी पर क्लिक करें और बैटरी की प्रॉपर्टीज में दो बैटरी सेलेक्ट करें। अब आपके पास तीन वोल्ट का बैटरी पैक है। मोटर कंपोनेंट के लिए सर्च करें। Tinkercad में तीन प्रकार की मोटर हैं: वाइब्रेशन मोटर, DC मोटर और Hobby Gear motor. एक Hobby Gear motor बाहर ड्रैग करें। ध्यान दें कि इस मोटर में एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव टर्मिनल है। बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल को मोटर के पॉजिटिव टर्मिनल से कनेक्ट करें। बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल को मोटर के नेगेटिव टर्मिनल से कनेक्ट करें। याद रखें, आपके कीबोर्ड पर नंबर एक की तार का रंग काला कर देती है और नंबर दो की इसे लाल कर देती है। स्टार्ट सिमुलेशन पर क्लिक करें। मोटर घूमने लगती है। नोट करें कि मोटर की गति 97 आरपीएम है। आरपीएम का मतलब है रोटेशंस पर मिनट, यानी एक मिनट में मोटर कितनी बार एक पूरा चक्कर लगाती है। सिमुलेशन बंद करें। जो बैटरी की पोलैरिटी बदलने का प्रयोग हमने बल्ब के साथ किया था, उसको मोटर के साथ दोहराते हैं। आपको क्या लगता है, जब हम बैटरी के पॉजिटिव और नेगेटिव कनेक्शन की अदला बदली करेंगे तो क्या होगा? क्या मोटर घूमती रहेगी या मोटर काम करना बंद कर देगी? वीडियो को पॉज करें और एक मिनट के लिए सोचें।
Nuh-uh.
गहराई से सोचने की क्षमता आपको एक बेहतर शिक्षार्थी बनाती है।
आपका जवाब क्या था? आइए जानें कि वास्तव में क्या होता है। मोटर की गति अब नेगेटिव 97 आरपीएम है। बैटरी की पोलैरिटी को पलटने से मोटर का घूमना बंद नहीं होता है, केवल रोटेशन की दिशा बदल जाती है। मोटर की पोलैरिटी को बदलकर हम इसे क्लॉकवाइज या काउंटर क्लॉकवाइज घुमा सकते हैं। यह मोटर की एक बहुत इंटरेस्टिंग प्रॉपर्टी है और इसका उपयोग हम बाद में करेंगे जब हम अपनी टॉय कार बनाएँगे। चलिए एक और Hobby Gear Motor लाते हैं। हम दो मोटर्स को एक ही बैटरी पैक से कैसे जोड़ सकते हैं? हम दोनों मोटर्स के पॉजिटिव टर्मिनल्स को बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से जोड़ेंगे और हम दोनों मोटर्स के नेगेटिव टर्मिनल्स को बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल से जोड़ेंगे। सिमुलेशन शुरू करें। दोनों मोटर्स 93 आरपीएम पर घूम रही है। क्या आपको लगता है हम मोटर्स की स्पीड बढ़ा सकते हैं? कैसे? थोड़ा सोचें और पता लगाने के लिए कुछ प्रयोग भी करें। क्या आपको पता चला कि मोटर्स की स्पीड कैसे बढ़ाई जा सकती है? यदि आपने बैटरी पैक में एक और बैटरी जोड़ी तो आपने ठीक सल्यूशन खोजा है। 4.5 वोल्ट बैटरी पैक के साथ दो मोटर ज़्यादा गति से घूमती हैं। 134 आरपीएम। अगर हम एक और बैटरी जोड़ दें तो क्या होगा? 6 वोल्ट के बैटरी पैक के साथ मोटर्स और भी तेज गति से घूमती हैं। 172 आरपीएम। आपको क्या लगता है, अगर आप बैटरी की संख्या बढ़ाते रहेंगे, यानी आप सर्किट में वोल्टेज बढ़ाते रहेंगे तो क्या होगा? Tinkercad की अच्छी बात यह है कि आप ऐसे प्रयोग सुरक्षित रूप से कर सकते हैं, क्योंकि यह एक सिमुलेशन है। लेकिन वास्तविक दुनिया में आपको बिजली से बहुत सावधान रहना चाहिए। टॉय कार बनाते समय आपको अपनी मोटर्स की मिनिमम और मैक्सिमम वोल्टेज की जांच करनी होगी। मैक्सिमम वोल्टेज से अधिक न जाएं क्योंकि ऐसा करने से आपकी मोटर जल सकती है। 9 वोल्ट की बैटरी के साथ दोनों मोटर 269 आरपीएम पर घूमती है। चार डबल ए बैटरी यानी 6 वोल्ट सुरक्षित वोल्टेज है। वास्तविक दुनिया में आपको 9 वोल्ट से अधिक वोल्टेज से नहीं खेलना चाहिए। वोल्टेज के अलावा करंट भी होता है, जो वोल्टेज से भी ज्यादा खतरनाक हो सकता है। हम आगे एक वीडियो में समझेंगे करंट क्या होता है। आपको अपने घर के बिजली के सॉकेट से बहुत सावधान रहने की जरूरत है। यदि आप सावधानी नहीं बरतेंगे तो आपको बिजली का झटका लग सकता है। अब जब आपने Tinkercad पर दो सर्किट बना लिए हैं, पहला बल्ब के साथ और दूसरा दो Hobby Gear Motors के साथ, हम इन सर्किट को वास्तविक दुनिया में बनाते हैं अगले वीडियो में।